Hello friends, welcome back to style with us. आज मैं आपको बताऊंगी ट्राउजर का बहुत ही ब्यूटीफुल सा cutwork design जिसे आप बहुत ही इजीली बना सकते हो। तो इस तरह से मैंने अपने ट्राउजर को कट कर लिया है। अगर अभी तक आपने हमारे ट्राउजर की कटिंग और stitching वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर जो आई बटन दिया है उसमें जाके क्लिक कर लें। मेरे ट्राउजर की फुल लेंथ है 38 इंच, तो इसमें मैंने नीचे की साइड से हाफ इंच बढ़ा के लिया है जिसको हम फोल्ड कर लेंगे। और डिजाइन बनाने के लिए मैंने इस तरह से पतली वाली पेपर फ्यूजिंग में सेम इसी तरह से ट्राउजर के कलर के कपड़े को पेस्ट कर लिया है इस तरह से, जिसकी लंबाई मैंने ट्राउजर के बॉटम के बराबर ली है। तो ट्राउजर के बॉटम की लंबाई है मेरी 15 इंच, तो सेम इसी तरह से पेपर फ्यूजिंग की लंबाई मैंने ली है 15 इंच और चौड़ाई मैंने इसकी ली है 3 इंच। अब हम सबसे पहले पेपर फ्यूजिंग में अपना डिजाइन बनाएंगे। अब हम सबसे पहले पेपर फ्यूजिंग के ऊपर की साइड स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करके अपने पेपर फ्यूजिंग को इक्वल कर लेंगे। इस तरह से। अब हम डिजाइन की चौड़ाई का निशान लगाएंगे। तो डिजाइन की चौड़ाई मैं लूंगी 1.5 इंच। अब हम इस लाइन से इस तरह से 1.5 इंच पर एक और लाइन ड्रॉ कर लेंगे। इस तरह से। अब हम नीचे की साइड से हाफ इंच छोड़ते हुए इसमें टू टू इंच के बॉक्स ड्रॉ कर लेंगे। इस तरह से। अब हम इन पॉइंट्स का सेंटर लेते हुए सेम इसी तरह से ऊपर की साइड भी टू टू इंच के बॉक्स ड्रॉ कर लेंगे।
तो इस तरह से हमने इसका सेंटर लेते हुए ऊपर की साइड सेम इसी तरह से एक पॉइंट ड्रॉ कर लिया है। फिर उसके बाद सेम इसी तरह से टू टू इंच के बॉक्स ड्रॉ कर लिए हैं। अब हम नीचे वाले पॉइंट को इससे मिलाते हुए इसमें इसी तरह से ट्रायंगल ड्रॉ कर लेंगे। कुछ इस तरह से। अब हम इस पेपर फ्यूजिंग को नीचे की साइड से हाफ इंच फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा लेंगे। तो चलिए इसमें सिलाई लगा लेते हैं और इस डिजाइन को ट्राउजर में स्टिच कर लेते हैं। अब हम सबसे पहले नीचे की साइड से इसे इस तरह से फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा लेंगे। इस तरह से। अब हम पेपर फ्यूजिंग को ट्राउजर की सीधी साइड ज्वाइंट करते हुए इसमें इसी तरह से सिलाई लगा लेंगे। तो ये मेरी ट्राउजर की सीधी साइड है। अब हम इस तरह से पेपर फ्यूजिंग को इसके ऊपर रखेंगे और सेम इसी तरह से इसमें सिलाई लगा लेंगे।
इस तरह से। तो इस तरह से पेपर फ्यूजिंग को ट्राउजर में स्टिच करने के बाद हमने इसका एक्स्ट्रा कपड़ा कट करते हुए इसमें इस तरह से कट लगा दिए हैं ताकि आसानी से फोल्ड हो जाए। इस तरह से। अब हम इस डिजाइन को इस तरह से सीधा करते हुए इसमें अच्छे से आयरन कर लेंगे। कुछ इस तरह से। तो चलिए अब इसमें इसी तरह से अच्छे से आयरन कर लेते हैं। तो इस तरह से ट्राउजर में आयरन करने के बाद हमारे trouserdesign कंप्लीट हो गया है। आप चाहो तो इस तरह से इसके ऊपर सिलाई भी लगा सकते हो। अब हम ट्राउजर को फोल्ड करते हुए इसमें फिटिंग का निशान लगाते हुए इसे पूरा कंप्लीट कर लेंगे। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब।